हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है INVESTLEARN चैनल पे। मैं हूं आप सबका दोस्त ये शुभ जैन। फ्रेंड, जैसा कि आप सबको पता है दिवाली आने वाली है और हम दिवाली पे कंटिन्यूस फाइव लास्ट डेज से सीरीज़ बना रहे हैं और जो सीरीज़ काफ़ी अच्छा भी चल रही है। तो फ्रेंड, आज हमारा लास्ट सीरीज़ का डे है। इसके बाद हम लोग आपके पास बेहतरीन शेयर्स के अपडेट्स लेके आएंगे, बट दिवाली के लिए इन शेयर से बेस्ट शेयर मेरे को नहीं मिल रहे थे। फ्रेंड, जैसा कि हमने लास्ट वीडियो के अंदर एशियन पेंट्स का एनालिसिस किया था, उससे पहले हमने ऑटो एंसिलरीज के अंदर मारुति का एनालिसिस किया था। फ्रेंड, कोई भी शेयर हो या उनके प्रोडक्ट्स हो, पैसा तो लगता है और दिवाली के अंदर हमें बोनस भी भरपूर मिलता है। तो फ्रेंड, बट हम लोग जो अपने शौक हैं वो कभी-कभी पूरे करते हैं। अगर पूरे घर के अंदर पेंट करवाना है तो बोनस से नहीं होता, तो थोड़ा बहुत बजाज फाइनेंस का भी हमें कंपनी को कामकाज चलाना ही पड़ता है और यही हमें इससे काफ़ी थोड़ा लेना पड़ता है, थोड़ा सा कंज्यूमर लोन, थोड़ा सा फाइनेंस लेना पड़ता है, जिससे कंपनी भी अच्छे चल जाती है और हमारा भी काम हो जाता है। ये देखिए फ्रेंड, 14 अक्टूबर को ये शेयर 1.69% बढ़कर सेवन टू सेवन टू रुपीज़ पर बंद हुआ था। ट्रेलिंग 12 मंथ ईपीएस इसका 142 है, ट्रेलिंग 12 मंथ का पी इसका 51 है, सेक्टर का पी इसका 39 है। Market cap super duper hit है, four lakh forty thousand two ninety eight crore का इसका मार्केट कैप है। और अगर मैं इसके सेल्स प्रॉफिट एंड लॉस की बात करूँ तो मार्च 2015 के अंदर 5392 करोड़ का इसका रेवेन्यू था और 2274 करोड़ का इसका हमें इंटरेस्ट देखने को मिलता था। वो फ्रेंड सिक्स टाइम से भी सिक्स ईयर के अंदर थर्टी वन थाउजेंड करोड़ इसका रेवेन्यू हो गया है और इसका अराउंड टेन थाउजेंड करोड़ इसका इंटरेस्ट हो गया है। नेट प्रॉफिट इसका 898 करोड़ है। ओ माय गॉड, वो 9 टाइम से बढ़कर 7028 करोड़ इसका रेवेन्यू हो गया है। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ 5 साल के अंदर 26% है, कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ 5 साल के अंदर 31% है, स्टॉक प्राइस सीएजीआर 5 साल के अंदर 31% है। ओ माय गॉड फ्रेंड्स, काश हमने 5 साल पहले इस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट कर लिया होता और 10 साल पहले इंटरेस्ट कर लिया तो हर साल हर 2 साल के अंदर ये शेयर डबल हो रहा है। ओ माय गॉड, काश फ्रेंड्स हमारी फैमिलीज ने हमारी ये वीडियो पहले देख ली होती। क्या काश हमें फाइनेंशियल लिटरेसी हमारे इंडिया के अंदर बहुत पहले आ गई होती। बट अब क्या कुछ नहीं फ्रेंड, अभी भी टाइम नहीं गया है, बट अभी भी काफ़ी कुछ हो सकता है। फ्रेंड इसकी देखिए एसेट जो है वो दो लाख बारह हज़ार पाँच सौ पाँच करोड़ की है। फ्रेंड इसके अंदर बोरोइंग्स, ये एन बी एफ सी है तो इन्हें पैसा उठा के सस्ते रेट्स पे लेके सस्ते रेट्स पे देना पड़ता है, तो हम उस चीज़ को इग्नोर कर सकते हैं। और अदर एसेट्स के अंदर अगर कंपनी के पास कैश ज़्यादा भी पड़ा हुआ हो तो ये भी गलत है, क्योंकि इन्हें ये आगे कैश देना चाहिए। कंपनी के अंदर कैश होना एन बी एफ सी में अच्छी बात नहीं होती। नेट कैश फ्लो कंपनी का 1558 करोड़ है और प्रमोटर के पास 55% की शेयर होल्डिंग है। एफ आई आई के पास 19.98%, जिसमें गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर के पास 3.35% का शेयर होल्डिंग है।
D I I O friend भरे हुए हैं ये तो। Axis mutual fund trustee limited, Axis bank mutual fund two point seven six percent है। और ये देखिए S B I equity hybrid fund के पास one point eight eight percent है और बाकी सबके पास कुछ ना कुछ है ही। पब्लिक के पास eleven point eight four percent का शेयर होल्डिंग इसके अंदर देखने को मिल जाता है। फ्रेंड आइए ऐसा चार्ट मैं पहली बार एनालाइज कर रहा हूँ जो इतने बेहतरीन रिटर्न्स देता है। अगर इसका मैक्सिमम का बात करें, और ये देखिए फ्रेंड, ये सन 2000 के अंदर पंद्रह रुपये का शेयर होता था और आज यही शेयर जो पंद्रह रुपये का होता था वो friend seventy two thousand seventy two hundred rupees का हो गया है। तो फ्रेंड ऐसे ही नहीं कहते कि stock market के अंदर एक stock market ही ऐसी चीज़ है जहाँ पे वेल्थ बन जाती है, फ्रेंड वेल्थ बनती है। ये देखिए फ्रेंड 2020 के अंदर जब कोविड आया था तो 4500 से गिरकर ये share eight seventeen eighteen hundred rupees आ गया था और उसके बाद कितनी बेहतरीन रिटर्न शेयर्स ने बना के दिए। तो फ्रेंड इस शेयर का तो कुछ कहना ही नहीं है, बहुत ही बेहतरीन रिटर्न्स बना के देता है। निफ्टी फिफ्टी का बेहतरीन सुपर हिट शेयर है। तो फ्रेंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दीजिए और हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए। यहीं हमारी दिवाली की सीरीज़ ख़त्म हो जाती है। Thank you friend for watching full series of Diwali, इतना सपोर्ट करने के लिए thank you friend, bye bye.